हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आयशर मोटर्स की तरफ से लाइट कमर्शियल व्हीकल की रेंज में आने वाले एक ट्रक Eicher Pro 2055 के बारे में। यह ट्रक आपको शानदार payload, best in class mileage और बहुत ही ज़बरदस्त प्राइस में मिलने वाला है। इस वीडियो में हम इस ट्रक के फुल टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करेंगे, साथ ही साथ इस ट्रक के फुल डायमेंशंस, Mileage और प्राइस के बारे में भी आपको डिटेल में बताएंगे। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस ट्रक की पूरी जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिए। चलिए अधिक देरी ना करते हुए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले अगर बात करें इस ट्रक के इंजन की, तो यहाँ पर आपको E three double six B S six diesel engine मिलेगा, जिसकी मैक्सिमम पावर आपको 75 किलोवाट की 3200 आर पी एम पर और मैक्सिमम टॉर्क यहाँ पर आपको 250 से न्यूटन मीटर का 1250 से 2500 आर पी एम के बीच यह इंजन जनरेट करके देने वाला है। यहाँ पर आयशर मोटर्स की तरफ से आपको काफ़ी पावरफुल इंजन लगाकर दिया जाता है, जिसमें आपको बहुत शानदार फीचर्स देखने को मिलेंगे। इस ट्रक के इंजन में आपको फ्यूल कोचिंग जैसी टेक्नोलॉजी का विकास देखने को मिलेगा, जो best in class fuel economy के लिए बेहतरीन व्हीकल है। इसके अलावा आयशर मोटर्स के अन्य व्हीकल्स के जैसे ही इस ट्रक में भी आपको एम बूस्टर प्लस तकनीकी का प्रयोग देखने को मिलेगा, जिसमें आप अपने ट्रक को उसके लोड के अनुसार इको मोड और इको प्लस मोड में उपयोग कर सकते हैं, जिससे आपको best in class fuel efficiency इस ट्रक में देखने को मिलेगी। और फ्यूल इकोनॉमी के लिए यहाँ पर आपको क्रूज कंट्रोल जैसे फीचर्स देखने को मिलेंगे। इन सभी फीचर्स से आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि यह ट्रक आपको कितने खास फीचर्स से लोडेड ट्रक मिल रहा है। और बात इस ट्रक के गियर टाइप की करें तो यह ट्रक आपको 5 स्पीड गियर के साथ मिलेगा, जिसमें हाइब्रिड गियर शिफ्ट लीवर आपको मिलने वाला है। हाइब्रिड गियर शिफ्ट लीवर होने से इस ट्रक में आपको गियर शिफ्टिंग बहुत ज़्यादा स्मूथ देखने को मिलती है। इस ट्रक के गियर शिफ्टिंग में ड्राइवर को बहुत कम एफर्ट देना पड़ता है। नेक्स्ट में अगर बात करें इस ट्रक के कैबिन की, तो यह ट्रक आपको 1.8 मीटर वाइड टिल्टेबल कैबिन मिलेगा। टिल्टेबल कैबिन होने से इस ट्रक के इंजन का काम आप इस कैबिन को टिल्ट करके बहुत आसानी से करा सकते हैं। आगे बात इस ट्रक के कैबिन के लुक की करें तो यह कैबिन आपको पेगासस लुक के साथ ईगल आइज में मिलेगा। यह लुक आमतौर पर आयशर मोटर्स की गाड़ी में देखने को मिलता है। यह कैबिन काफ़ी खूबसूरत देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही इन कैबिन्स में आपको सेफ्टी और सिक्योरिटी का पूरा ख्याल देखने को मिलता है। चलिए आगे बात करते हैं इस ट्रक के कैबिन के अन्य फीचर्स। इस ट्रक के कैबिन में आपको नया इंटीरियर देखने को मिलेगा, जिसमें आपको बहुत सारे नए फीचर्स मिलते हैं। इस ट्रक के एक अन्य खास फीचर के बारे में मैं आपको बताऊं तो यह ट्रक आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल के साथ मिलेगा, जो कि ऑप्शन में आपको मिलता है। नेक्स्ट में अगर हम बात करें यहाँ पर स्टीयरिंग की, तो यह ट्रक आपको tilt and telescopic vacuum assisted standard power steering के साथ मिलेगा, जो एक एडजस्टेबल स्टीयरिंग रहता है और साथ ही यह पावर स्टीयरिंग होने से बहुत ही ईजी टू ड्राइव हो जाता है।
बात क्लच की करें तो यहाँ पर आपको 280 mm डाया का क्लच मिलेगा। और बात इस ट्रक के ब्रेक्स की करें तो यह ट्रक आपको हाइड्रोलिक ब्रेक्स के साथ मिलेगा, जो ड्रम टाइप के ब्रेक्स इस ट्रक में आपको मिलने वाले हैं। यह ब्रेक्स वैक्यूम असिस्टेड ब्रेक्स होते हैं, जिसे ऑपरेट करने में ड्राइवर को बहुत कम एफर्ट देना पड़ता है। चलिए आगे हम इस ट्रक के सस्पेंशन को देखते हैं। यह ट्रक आपको semi elliptical laminated leaf suspension के साथ मिलेगा। इस ट्रक के फ्रंट साइड में आपको शॉक एब्जॉर्बर्स मिलते हैं और फ्रंट साइड में आपको एंटी रोल बार्स का ऑप्शन भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। वहीं इस ट्रक के रियर साइड में आपको हेल्पर स्प्रिंग सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। ये सस्पेंशन काफ़ी मजबूत होते हैं और बहुत ही अच्छी लोड कैरिंग कैपेसिटी भी प्रदान करते हैं। चलिए सस्पेंशन के बाद हम इस ट्रक के परफॉर्मेंस को देखेंगे। ग्रेडिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको 26 परसेंट की ग्रेडिबिलिटी मिलेगी और ग्राउंड क्लियरेंस इस ट्रक का आपको 190 mm का देखने को मिलेगा। चलिए आगे फ्यूल टैंक को देखें तो यह ट्रक आपको 60 लीटर की कैपेसिटी के साथ anti corrosive composite HDP polymer tank मिलेगा। वहीं बात टायर साइज की करें तो 7.50 16 16 PR के 16 इंच के बड़े साइज़ के टायर्स आपको इस ट्रक में देखने को मिलेंगे, जो कि आपको एक अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस भी देते हैं। वहीं बात बैटरी की करें तो 12 वोल्ट या फिर 100 एम्पियर आवर की बैटरी इस ट्रक में आपको देखने को मिलेगी। और वहीं इस ट्रक के लोड बॉडी वेरिएंट्स को देखें तो यह ट्रक आपको CBC, cabin chassis, FSD full side deck और एचएसडी यानी कि हाई साइड डेक तीन वेरिएंट ऑप्शंस में देखने को मिलेगा। आप अपनी लोड रोड और एप्लीकेशंस के अनुसार अपनी लोड बॉडी सुनिश्चित करवा सकते हैं। आगे हम देखेंगे आयशर मोटर्स की तरफ से आने वाले इस ट्रक के वेट एंड डायमेंशंस को। ग्रॉस व्हीकल वेट की बात करें तो यह ट्रक आपको 6950 केजी के ग्रॉस व्हीकल वेट के साथ मिलेगा और पेलोड में इस ट्रक का पेलोड आपको 4.1 टन का मिलने वाला है। वहीं इस ट्रक के डायमेंशंस को देखें तो व्हील बेस यहाँ पर आपको 2670 mm, cargo body length internal में तीन हज़ार दो सौ चौंसठ M M, cargo body width internal एक हज़ार आठ सौ तिहत्तर एम एम की आपको मिलेगी। यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ी कार्गो बॉडी मिल जाती है जिसमें आप बहुत शानदार लोड लेकर जा सकते हैं। आगे इस ट्रक के Mileage की करें तो यह ट्रक आपको लगभग 8.5 किलोमीटर पर लीटर से 12 किलोमीटर पर लीटर का Mileage देता है। अभी हमने आपको जो Mileage बताया यह वेरी कर सकता है। किसी भी ट्रक का Mileage उसकी लोड, रोड और एप्लीकेशंस पर निर्भर करता है और यहाँ पर Mileage का एक फैक्टर ड्राइवर भी हो सकता है। आगे बात अगर वारंटी की करें तो इस ट्रक में आपको दो साल या अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी मिलती है। वहीं इस ट्रक के इंजन और गियरबॉक्स में आपको कंपनी तीन साल या अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी देती है। आगे हम बात करते हैं इस ट्रक की प्राइस की, तो यह ट्रक आपको 13.87 लाख से 16.54 लाख तक के एक्स शोरूम प्राइस में मिलेगा। अभी हमने आपको जो प्राइस बताया है एक्स शोरूम न्यू दिल्ली का प्राइस था। अगर आप इस ट्रक का एग्जैक्ट प्राइस या फिर ऑन रोड प्राइस जानना चाहते हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसके नज़दीकी शोरूम अथवा नज़दीकी डीलरशिप में विजिट कर लीजिए, जिससे कि आपको इस ट्रक के बारे में एग्जैक्ट जानकारी मिल सके। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए।